हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सैनिक स्कूल शिक्षक भर्ती का जो एडवर्टीजमेंट जारी किया गया है तीन राज्यों से, rajasthan सीकर से vacancy है, उत्तर प्रदेश झांसी से vacancy है, नैनीताल गोराखाल से vacancy का जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें सभी पोस्ट में सभी विषयों की जो है vacancy आई हुई है। तीनों नोटिफिकेशन देखेंगे, कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, किस-किस पोस्ट में। सैलरी जो है 44,900 ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर्स की रहेगी, साथ में फ्री फूड, फ्री रेजिडेंस, आवास की सुविधा भी आप लोगों को यहाँ पर प्रोवाइड होती है। तो चलिए एक एक करके जो है नोटिफिकेशन तीनों ही चेक करेंगे। सबसे फर्स्ट सैनिक स्कूल सीकर rajasthan की vacancy को कवर कर लेते हैं। Sainik school society ministry of defence government of India के अंतर्गत ये स्कूल रन करते हैं। यहाँ पर प्रिंसिपल की vacancy है। उसके बाद आप देखें primary teachers PRT, trained graduate teachers TGT, post graduate teachers PGT, इसमें सभी सब्जेक्ट की vacancy है, ठीक है। उसके बाद जो है आर्ट मास्टर की भी vacancy है, स्पोर्ट्स कोच की vacancy है, लैब असिस्टेंट की, म्यूजिक टीचर की, काउंसलर की, रिसेप्शनिस्ट की, हॉस्टल वार्डन में मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर पाएंगे, नर्सिंग असिस्टेंट की एंड पर्सनल असिस्टेंट की vacancy है। दूसरा जो नोटिफिकेशन सैनिक स्कूल गोराखाल नैनीताल से जो vacancy है, जिसमें टीजीटी इंग्लिश की एक vacancy है, सैलरी 44,900 पर मंथ यहाँ पर रहेगी। साथ में जो है रेंट फ्री एकोमोडेशन, रहने की सुविधा आपको रहेगी स्कूल कैंपस में ही, free meals with the cadet और जो है भोजन की सुविधा भी यहाँ पर रहेगी, ठीक है। सैलरी के साथ में जो है आपके आवास की सुविधा, साथ में जो है फूड आपको यहाँ पर प्रोवाइड होगा। 21 से लेकर 35 वर्ष तक के कैंडिडेट जो है टीजीटी टीचर्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ से ज़्यादा सब्जेक्ट की vacancy नहीं है, केवल टीजीटी इंग्लिश की है, जिसमें ओबीसी कैटेगरी की कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। और पीटीआई की vacancy है मैट्रॉन की एक, जिसमें फीमेल कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। वीपीएड मांगा गया है इसमें 21 से 35 वर्ष तक के कैंडिडेट, और इसकी जो सैलरी है 25,000 पर मंथ यहाँ पर रहेगी। तो जितने भी सैनिक स्कूल हैं सभी में क्वालिफिकेशन समान रहती है। केंद्रीय विद्यालय जिस तरीके से हर राज्य में है, क्वालिफिकेशन सभी में समान रहती है। और आयु जो है वह भी जो है, चाहे आप कोई भी नोटिफिकेशन देख लें, वहां पर आयु सीमा में जो भी छूट दी जाती है वो सभी में समान है, ठीक है। तो टीजीटी के लिए जो है आप समझ जाएं कि 21 से 35 वर्ष तक के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। क्वालिफिकेशन जो है वो बैचलर डिग्री आपकी 50% मार्क्स के साथ में होनी चाहिए, बीएड होना चाहिए और सीटेट paper 2 क्वालिफाई होना चाहिए। अगर पीजीटी की vacancy आती है तो वहां पर पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड मांगा जाता है, ठीक है। तो अब जो है देख लेते हैं थर्ड जो vacancy सैनिक स्कूल झांसी उत्तर प्रदेश से है। यहाँ पर पीजीटी के लिए तो पीजीटी के लिए मैंने बता दिया आपको कि पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में बीएड आपका कंपलसरी रहेगा। यहाँ पर जो है proficiency in teaching in Hindi and English medium दोनों ही कहा है, ठीक है। पीजीटी के लिए जो एज, जिस तरीके से टीजीटी के लिए 35 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, पीजीटी के लिए 21 टू 40 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो अब देखिए सैलरी मैंने आपको बताया हर स्कूल की जो है वो अलग-अलग रहती है। SAINIK SCHOOL में यहाँ पर 40,000 सैलरी है पीजीटी के टीचर्स की, जबकि हमने देखा कि जो नैनीताल की जो vacancy है वहां पर टीजीटी के टीचर्स की 44,900 सैलरी है, तो आप कह सकते हैं 45,000। और नेक्स्ट जो है पीजीटी कंप्यूटर साइंस की जो vacancy है, नंबर ऑफ vacancy एक है। इसमें क्वालिफिकेशन इन्होंने कहा है पीजीटी के टीचर्स के लिए बीटेक या बीई कंप्यूटर साइंस या IT से हो 50% मार्क्स के साथ में, या बीई बीटेक एनी स्ट्रीम से and post graduate diploma in computer science, या फिर एमएससी कंप्यूटर साइंस या IT से या एमसीए वाले, या बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीसीए या पोस्ट ग्रेजुएट साथ में post graduate degree any subject से अगर की है तो अप्लाई कर सकते हैं। Post graduate diploma in computer science या IT and post graduate degree in any subject तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने किसी भी सब्जेक्ट से पोस्ट ग्रेजुएशन किया हुआ है और आपके पास जो है बी लेवल डॉयक या फिर सी लेवल डॉयक है तो भी अप्लाई आप कर सकते हैं। एज क्राइटेरिया जो है 21 से 40 वर्ष है पीजीटी के टीचर्स का। सैलरी 40,000 है कंप्यूटर टीचर्स के लिए और बीएड जो है यहाँ डिजायरेबल है, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। मैथ्स की vacancy है पीजीटी में, पीजीटी बायोलॉजी की vacancy है, पीजीटी केमिस्ट्री की है, पीजीटी फिजिक्स की vacancy है। क्वालिफिकेशन सभी में समान है, पीजीटी के टीचर्स के लिए बीएड कंपलसरी है। नेक्स्ट टीजीटी साइंस की vacancy है और यहाँ पर जो सैलरी है टीजीटी के टीचर्स की उत्तर प्रदेश झांसी में 32,000 सैलरी यहाँ पर टीजीटी के टीचर्स को दी जा रही है। सोशल साइंस की जो vacancy है उसके लिए 32,000 यहाँ पर सैलरी है। बाकी क्वालिफिकेशन आप देख सकते हैं, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, बीएड आपकी होनी चाहिए, सीटेट paper 2 आपका क्वालिफाई होना चाहिए। अब ध्यान से सुनिए कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले उत्तर प्रदेश झांसी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहेंगे तो ऑफलाइन मोड में, यानी आपको बाय पोस्ट भेजना है। एप्लीकेशन फॉर्म जो है इसी पीडीएफ फाइल के नीचे मिल जाएगा आप लोगों को, उसे आप डाउनलोड कर लेंगे, फिल कर लेंगे। उसके बाद अपनी जितने भी डॉक्यूमेंट हैं, मार्कशीट हैं, डिग्री डिप्लोमा है, उनकी फोटो कॉपी लेकर उनके नीचे खुद के साइन कर लेंगे, सेल्फ अटेस्टेड कॉपीज हो जाएंगी। दो पासपोर्ट साइज फोटो उसमें लगा लेने हैं।
और उसे एड्रेस पर भेज देना है, स्कूल के एड्रेस पर 23 मार्च 2024 से पहले। साथ में जो है यहाँ पर डिमांड ड्राफ्ट भी जो है आप लोगों को लगाना है। जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपए का डिमांड ड्राफ्ट है मात्र, पचास रुपए का डिमांड ड्राफ्ट जो है एससी एसटी कैटेगरी के लिए है। और ये डिमांड ड्राफ्ट जो है आप किस नाम से बनवाएँगे, तो यहाँ लिखा है principal Sainik school Jhansi, payable at SBI Bundelkhand university Jhansi Uttar Pradesh, branch code दिया है zero three eight zero eight. Envelope के ऊपर आप लोग application for the post of, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं ये जरूर लिखना है। बाय हैंड जो है बिल्कुल भी नहीं एक्सेप्टेड किया जाएगा। सिलेक्शन कैसे होगा इसमें, तो रिटन test होगा, स्किल test होगा, प्रैक्टिकल test एंड इंटरव्यू रहेगा। एप्लीकेशन फॉर्म जो है नीचे दिया हुआ है, तो ये टेम्पररी बेस पर है, यानी कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये vacancy है। आप अच्छा वर्क करते हैं तो आप हर वर्ष जो है आप यहाँ पर बने रह सकते हैं। उसके बाद जो है SAINIK SCHOOL गोराखाल नैनीताल के लिए जो vacancy आई है तो उसमें कैसे अप्लाई करना है, अभी इसमें कोई भी फीस मुझे नजर नहीं आई है और last date के लिए इन्होंने लिख दिया है 21 दिन के अंदर, date of publication of the advertisement, 21 दिन के अंदर आप लोगों को जो है विज्ञापन जब जारी हुआ है उसके बाद के 21 दिन तक जो है वो आप भेज दें। एड्रेस दिया हुआ है Sainik school Gorakhal, post office Gorakhal, district Nainital, Uttarakhand, pin code है 263156। इस एड्रेस पर भेजना है। और यहाँ पर भी लिखा है only shortlisted candidate will be called to attend written या प्रैक्टिकल test या सिलेक्शन प्रोसेस, जिस तरीके से करेंगे रिटन एग्जाम तो इसमें रहेगा। अब लास्ट SAINIK SCHOOL सीकर rajasthan की जो है देख लेते हैं। यहाँ पर इन्होंने कहा है सबमिट योर रिज्यूम, आपका रिज्यूम जो है यहाँ पर ऑनलाइन आप लोगों को भेजना है, ठीक है, अपना रिज्यूम भेजना है। ये ईमेल एड्रेस दिया हुआ है B P S Sainik school at the rate Gmail dot com और ये फ़ोन नंबर भी दिया है, ठीक है। तो दो नोटिफिकेशन जिसमें आपको ऑफलाइन मोड में भेजना है, बाय हैंड भी जो है आप लोगों का एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, तो रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट करें। बाकी जो है SAINIK SCHOOL सीकर rajasthan, यहाँ की जो vacancy है तो इसमें आप लोगों को ऑनलाइन मोड में भेजना है। तो और भी आगे जैसे ही vacancy आती है बिल्कुल आप लोगों तक सूचना पहुंचाई जाएगी। Thank you.